जिनपिंग के गरीबी खत्म करने के दावे को चीनी मीडिया ने ही किया एक्सपोज। Apple Daily की रिपोर्ट से हुआ खुलासा। अधिकारियों द्वारा प्रोग्रेस रिपोर्ट में की गई जालसाजी। नमस्कार टीएफआई पर आपका स्वागत है और मैं दीक्षा नेगी आपको बताऊँगी चीन में जिनपिंग द्वारा गरीबी खत्म करने का दावा कितना सच है और कितना झूठ। जब माओ ने लगभग बहत्तर साल पहले चीन पर कब्जा किया तो उन्होंने जनता के बीच समानता का वादा किया था। इस समानता को प्राप्त करने के लिए अमीर या तो मारे गए या लूट लिए गए। इसके बाद बहत्तर साल तक कम्युनिज्म और सीसीपी ने चीन पर कब्जा जमाए रखा है और जिनपिंग के शासन में आज बहत्तर साल बाद भी पहले की तुलना में समानता और कम है। हालाँकि एक तरफ़ दुनिया के सबसे अधिक अरबपति चीन में ही है, वहीं दूसरी तरफ़ चीन के कई नागरिक एक दिन में 10 डॉलर से भी कम में गुजारा करते हैं। लेकिन चीन में धन की गंभीर असमानता एकमात्र मुद्दा नहीं है। इस देश को एक और असमानता का भी सामना करना पड़ रहा है, जो शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में विकास के गंभीर अंतर को दर्शाता है। राष्ट्रपति शी जिनपिंग इस बारे में प्रचार अभियान चला रहे हैं कि कैसे उन्होंने चीन में गरीबी को खत्म किया है। लेकिन उनके दावे सपाट है क्योंकि चीनी मीडिया ने ही ग्रामीण चीन की दयनीय स्थिति को एक्सपोज कर दिया है। इस साल की शुरुआत में शी ने खुद दावा किया था कि अत्यधिक गरीबी उन्मूलन का कठिन काम पूरा हो गया है। उन्होंने कहा कि ये इतिहास में एक पूर्ण जीत के रूप में लिखा जाएगा। हालाँकि हांगकांग के एक समाचार पत्र Apple Daily ने अपनी हालिया रिपोर्ट में जिनपिंग के दावों पर एक गंभीर प्रश्न खड़ा कर दिया है। Apple Daily ने एक रिपोर्ट प्रकाशित की थी जिसका शीर्षक था, शांसी के अधिकारियों द्वारा प्रोग्रेस रिपोर्ट में जालसाजी के बाद जिनपिंग का गरीबी पर जीत का दावा खतरे में है। रिपोर्ट के अनुसार चीन के पश्चिमी शांसी प्रांत के दूर दराज के गाँवों के अधिकारियों ने गरीबी राहत कार्यों पर प्रगति रिपोर्ट के साथ छेड़छाड़ की। चीनी स्टेट मीडिया के अनुसार स्थानीय अधिकारियों ने राष्ट्रीय लक्ष्यों की प्राप्ति दिखाने के लिए फेक रिपोर्ट बनाई। एक और चीनी सरकारी संचालित media house China Central Television ने बताया कि लुओनान काउंटी के पहाड़ी क्षेत्र में गरीब परिवारों को सब्सिडी वाला घर नहीं मिल पाया। सीसीटीवी ने आगे बताया कि इन क्षेत्रों में पानी भी नहीं है और लोगों को एक भंडारण सुविधा से सप्लाई प्राप्त करने के लिए दो घंटे तक यात्रा करनी पड़ती है। गरीबी उन्मूलन के अपने अभियान के तहत शी जिनपिंग प्रशासन ने गरीब घरों के लिए आवास, भोजन, कपड़े और स्वास्थ्य सेवा देने का वादा किया है। लेकिन लुओनान काउंटी से आती रिपोर्ट से पता चलता है कि जिनपिंग का गरीबी उन्मूलन अभियान सिर्फ़ हवा हवाई है। सीसीटीवी की रिपोर्ट से पता चलता है कि लुओनान काउंटी में जब वरिष्ठ अधिकारी निरीक्षण पर आए तो स्थानीय अधिकारियों ने कुछ ग्रामीणों को दिखावे के लिए आवास यूनिट में स्थानांतरित कर दिया, परंतु उनके जाने के बाद यह पूरा काम ही ठप पड़ गया। जब पानी की आपूर्ति की बात आई तो स्थानीय अधिकारियों ने आँखें मूंद ली। यहाँ तक कि अपने घरों में रहने वाले ग्रामीणों को भी पानी की आपूर्ति नहीं हुई। इसलिए उनके पास केवल दो विकल्प बचे थे, पास के छोटे तालाबों का गंदा पानी इस्तेमाल करें या छतों पर बारिश का पानी। अब यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि लुओनान काउंटी को पिछले साल फरवरी से गरीब क्षेत्रों की सूची से हटा दिया गया है। इसीलिए लुओनान काउंटी, जहाँ लोगों को पीने का पानी नसीब नहीं है, उन्हें जिनपिंग की शब्दावली में इम्पोवरिश्ड के रूप में गिना जाता है। वास्तव में शी जिनपिंग प्रशासन ने अपने बाकी गरीब क्षेत्रों की सूची से अंतिम शेष काउंटियों को भी हटा दिया था। चीन के स्थानीय अधिकारियों और केंद्रीय प्रशासन द्वारा जिस तरह गोपनीयता बनाकर रखी जाती है, उसे देखते हुए कोई भी ये अनुमान नहीं लगा सकता कि कितने क्षेत्र लुओनान की तरह सिर्फ़ नाम के लिए ही गरीबी से उभरे हैं। टीएफआई ने पहले भी बताया था कि चीन में ऐसे गाँव हैं जहाँ के निवासियों के पास न कोई उचित सड़क है और न ही खाने की अच्छी स्थिति। कई क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ बच्चों को जीवित रखने के लिए चूहे खाते हुए देखा जाता है। फिर भी ऐसे में शी जिनपिंग प्रशासन का कहना है कि सभी शहरों और गांवों को गरीबी से बाहर निकाला जा चुका है। शी के गरीबी उन्मूलन प्रचार लुआनान में इसीलिए एक्सपोज हुआ क्योंकि सीसीटीवी के संवाददाताओं का स्थानीय अधिकारियों के साथ एक विवाद हो गया था। इसके बाद मीडिया हाउस ने बदले में रिपोर्ट तैयार कर उन्हें एक्सपोज किया। हालाँकि पूरे प्रकरण में शी के गरीबी उन्मूलन अभियान की वास्तविकता का पता चलता है। चीनी गाँव लगातार गरीबी की मार झेल रहे हैं, लेकिन दिखावे के लिए ये कम्युनिस्ट देश दावा करता है कि उसके देश में किसी प्रकार की गरीबी नहीं है।